नमस्कार दोस्तों, sanskar ki baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा माघ मास महात्म का चौदहवां अध्याय। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। कथा को पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में ओम नमो नारायणाय लिखकर कमेंट करें। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें। वैसे तो माघ मास में सभी को सूर्योदय से पहले उठकर snan करना चाहिए, पर यदि आप snan नहीं कर पा रहे हैं तो माघ मास महात्म अर्थात माघ मास की कथा को जरूर सुनें और श्रीमद् भागवत गीता के एक अध्याय को कम से कम माघ मास में जरूर सुनें। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है। दोस्तों, माघ मास में snan के साथ साथ भगवान शिव को तुलसी दल चढ़ाने का बहुत महत्व है। दोस्तों, माघ मास में शिवलिंग पर काले तिल जरूर चढ़ाएं और तिलों का दान भी जरूर करें। माघ मास में जितने तिल आप दान करेंगे उतने कोटि गुना आपको फल की प्राप्ति होगी। कहते हैं भगवान किसी का कुछ भी नहीं रखते, उसके कितने गुना करके उन्हें वापस लौटा देते हैं। दोस्तों, माघ मास में गौशाला जाएं, गौओं को गुड़ और हरा चारा अपने हाथों से खिलाएं, पक्षियों को ज्वार जरूर दें, क्योंकि कहा जाता है कि माघ मास में पक्षियों को जितना ज्वार खिलाएंगे समझो उतने गुना मोती दान का पुण्य मिलेगा। दोस्तों, माघ मास कथा का चौदहवां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। दोस्तों, इस कथा में माघ मास में snan के महत्व को ही बताया गया है। बोलो श्री विष्णु भगवान की जय। दोस्तों, हर अध्याय को एकाग्र मन से श्रद्धा भाव से सुने। देखना माघ मास में ही यदि आपकी कोई भी इच्छा मनोकामना है तो जरूर पूरी होगी। चौदहवां अध्याय।
कार्तवीर्य जी बोले कि हे विप्रश्रेष्ठ, किस प्रकार एक वैश्य माघ स्नान के पुण्य से पापों से मुक्त होकर दूसरे के साथ स्वर्ग को गया, सो मुझसे कहिए। तब दत्ता जी कहने लगे कि जल स्वभाव से ही उज्जवल, निर्मल, शुद्ध, मल नाशक और पापों को धोने वाला है। जल सब प्राणियों का पोषण करने वाला है, ऐसा वेदों ने कहा है। मकर के सूर्य माघ मास में गो के पैर डूबने योग्य जल में भी स्नान करने से मनुष्य स्वर्ग को प्राप्त होता है। यदि सारा मास स्नान करने से अशक्त हो तो तीन दिन ही स्नान करने से पापों का नाश होकर स्वर्ग प्राप्त होता है। चाहे दीन होने से थोड़ा ही दान करें, वह भी धनी और दीर्घ आयु होता है। पांच दिन स्नान करने से चंद्रमा के सदृश शोभायमान होता है। इसलिए अपना शुभ चाहने वालों को माघ मास में बाहर स्नान करना चाहिए। माघ में स्नान करने वालों के नियम कहता हूँ। अधिक भोजन का उपयोग नहीं करना चाहिए। भूमि पर सोना चाहिए। भगवान की त्रिकाल पूजा करनी चाहिए। ईंधन, वस्त्र, कंबल, जूता, कुमकुम, घृत, तेल, कपास, रुई, वस्त्र तथा अन्न का दान करना चाहिए। दूसरे की अग्नि ना तपे, ब्राह्मण का दान ना लें और मास के अंत में ब्राह्मणों को भोजन कराएं और उनको दक्षिणा दें। एकादशी के नियम से माघ स्नान का उद्यापन करें। भगवान से प्रार्थना करें कि हे देव, इस स्नान का मुझको यथोक्त फल दीजिए। मौन रहकर इस मंत्र का उच्चारण करें, फिर भगवान का स्मरण करें। जो मनुष्य श्री गंगा जी में माघ मास में स्नान करते हैं, वे चार हजार युग तक स्वर्ग में गिरते हैं। जो कोई माघ मास में गंगा और यमुना का स्नान करता है, वह प्रतिदिन हजार स्वर्ण मुद्रा दान का फल प्राप्त करता है तथा हजार कपिला गौ के दान का फल पाता। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे।
ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे।
ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे। ओम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण राधा कृष्ण हरे हरे।